तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का क्वेश्चन आंसर होने वाला है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन, और कितने चैप्टर का, तो चैप्टर नंबर टू। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग चैप्टर वन के सारे क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट किए थे। I hope आप लोग उस वीडियो को देखे होंगे और सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो चुका होगा। आज के इस वीडियो में सेकंड चैप्टर का सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, यानी कि जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के बुक में दिया गया है सेकंड चैप्टर से, वो सारे क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी। प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका मीनिंग भी बताऊंगी ताकि क्वेश्चन का आंसर आप लोग समझ कर याद कर सकते। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, आप सभी लोग ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि अभी तो समय ही समय है, क्वेश्चन आंसर तो हम लोग बाद में भी कर लेंगे, हम लोग सारा चैप्टर तो कंप्लीट कर ही लिए हैं। रही बात क्वेश्चन आंसर की, ये तो बहुत ज़्यादा समय है, बाद में भी कंप्लीट हो सकता है। इस वीडियो को हम लोग बाद में देखकर क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर सकते हैं। तो ऐसा आप लोग बिल्कुल भी ना सोचें, please don't make any excuse, कोई भी बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि अभी आप लोग कंप्लीट नहीं कर पाएंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे। आप लोग सुने होंगे ना, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। अभी आप लोग वीडियो को स्किप कर देते हैं, वीडियो को नहीं देखते हैं, क्वेश्चन आंसर नहीं करते हैं और सोचते हैं कि मैं बाद में कर लूँगा, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। जब आप अभी नहीं कर रहे हैं तो फिर बाद में भी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो ज़रूरी है कि जो लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो रहा है तुरंत ही देखकर सारे क्वेश्चन आंसर को आप लोग समझ लें और सारे क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर लें, ठीक है। तो चलिए, आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरा स्टार्टिंग से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा और सारे क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को समझा कर कराऊंगी, तो आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ कर जो है ना कंप्लीट करना है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर कर देना है, जितना ज़्यादा हो सके हो सके तो आप लोग के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात से, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है ये, जिसका आंसर ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, आप सभी लोगों का बार बार कमेंट आ रहा था कि मैम आप ये जितने भी क्वेश्चन आंसर करा रही हैं हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज, वो आप मार्केट से आंसर बुक खरीद करके लाकर उसी को स्कैन करके आप ये करा रही हैं। अगर आप खुद से ही आंसर तैयार करके अपने ज़बान में आसान शब्दों का, आसान लफ्ज़ों का यूज़ करते, आप अपने द्वारा जो है ना आंसर तैयार करके हर एक क्वेश्चन का आंसर कराती तो हम लोग के लिए काफ़ी बेहतर होता, हम लोग के लिए आसान होता उसे याद रखने में और उसे लिखने में। तो बिल्कुल ये तो मैं भी आप सभी लोगों को कह रही हूँ, तो ऐसा ही तो होगा, आप लोगों का कहना बिल्कुल सही है और ऐसा ही होने वाला है। अभी फ़िलहाल के लिए ना ये मैं आप लोगों को आंसर बुक से क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ, और वैसे भी ये कोई मतलब ऐसा वैसा नहीं है। मैं मार्केट में गई और देखी कौन सा आंसर बुक दी बेस्ट है, मतलब किस बुक में आसान भाषा में आंसर लिखा गया है, ज़्यादा टफ लफ्ज़ का यूज़ नहीं किया गया है, और उसी को मैं चूज़ करके लाई हूँ और आप लोग को क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ। तो अभी फ़िलहाल के लिए आप लोग इसी तरीके से क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कीजिए और फिर आने वाले समय में हमारे द्वारा मैं खुद से आंसर तैयार करूंगी, हमारे द्वारा तैयार किया गया हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कराया जाएगा और ऑब्जेक्टिव सब सब्जेक्टिव सब होगा, तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए। अभी फ़िलहाल के लिए मैं आप लोगों को फिर से बोल दे रही हूँ, फ़िलहाल के लिए ये जो आंसर बुक है इसको स्कैन करके हर एक क्वेश्चन का आंसर इसलिए कराया जा रहा है ताकि आप लोगों को पता चले कि हाँ आंसर लिखा कैसे जाता है अपने शब्दों में, स्टूडेंट अपने लफ्ज़ों में आंसर कैसे लिखे, स्टार्टिंग कैसा होना चाहिए और एंडिंग कैसा होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इसी वजह से मैं आप लोगों को करा रही हूँ और फिलहाल के लिए आप लोग आप लोग इसी तरह से जो है ना हर एक क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट करें और फिर आने वाले समय में मैं खुद से आंसर तैयार करूँगी अपनी ज़ुबान में, एकदम सिंपल लफ्ज़ का यूज़ करते, एकदम साधारण एकदम आसान लफ्ज़ का यूज़ करते हुए मैं खुद से आंसर लिख कर तैयार करूँगी और हमारे द्वारा तैयार किया गया आंसर आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए और फिलहाल के लिए जितना भी क्वेश्चन आंसर कराया जा रहा है इसको ध्यान से देखकर और इसको समझते चलिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल है मुख्तसर सवालात में कि मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर क्यों तरस आता है। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, अगर आप चैप्टर को पढ़ रखे हैं तो आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं अपने लफ्ज़, अपने ज़बान में, अपने सिंपल लफ्ज़ का यूज़ करते हुए। आप लोग बताइए, ये मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ कि नहीं? मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें इसलिए तरस आता है कि दुनिया में चार बुनियादी अनासर पैदा किए गए हैं, आग, हवा, पानी और मिट्टी। इन चारों में सबसे ज़्यादा हकीर मिट्टी ही है जो तमाम मखलूक़ात के पाँव तले रौंदी जाती है, पानी के मौज के साथ बह जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है, आग की तमाज़त और गर्मी के साथ जलती है, मगर फिर भी उफ़ नहीं करती। इसकी बेचारगी, इसी वजह से इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है। यानी कि आग, हवा, पानी, ये जो चार तत्व पैदा किए गए हैं, इसमें सबसे ज़्यादा हकीर और ज़लील मिट्टी को ही समझा जाता है। मिट्टी ही है जो इस दुनिया के तमाम इंसान जो है ना इस मिट्टी को अपने पाँव से रौंदते हैं। पानी के बहाव के साथ यही मिट्टी बह जाया करती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाया करती है और की और आग की तमाज़त यानी कि गर्मी के साथ ये झुलस जाती है, मगर फिर भी ये उफ तक नहीं करती। और इसी वजह से मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है। ये ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ाया जा चुका है, तो बस ये आप लोगों को लिख देना है, जैसे कि यहाँ पर लिख दिया गया है लफ्ज़ों को सजाकर। बस इसी को तो कहते हैं हम लोग सवाल का जवाब लिखना। सिंपल है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखिए, मिट्टी की तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं। और एक और बात, मैं आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर पढ़कर बता रही हूँ, प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसको समझा दे रही हूँ ताकि क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर तो यहाँ पर ऑलरेडी, आप चाहे तो ये जो क्वेश्चन का आंसर लिखा गया है इसको भी आसानी, ये भी तो एकदम आसान भाषा में लिखा गया है, कहाँ टफ लफ्ज़ का यूज़ किया गया है, ये भी एकदम सिंपल आसान लफ्ज़ का यूज़ किया गया है और आसानी से आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर याद रख सकते हैं। बहुत आसान है ये, ज़्यादा टफ लफ्ज़ का यूज़ भी नहीं किया गया है।
ठीक है, मिट्टी की तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं? तो मिट्टी के तह में कुदरत ने ऐसे ऐसे नायाब ख़जाने छुपा रखे हैं जिसका कोई जवाब नहीं। बताइए ये टफ है, जवाब टफ लिखा हुआ है? नहीं, आसान है। और इसी वजह से तो ये मैं आप लोगों को करा रही हूँ। इन ख़जानों को काम में लाकर इंसान एक मुहज़्ज़ब आदमी कहलाता है, एक सभ्य इंसान कहलाता है। तरह तरह की मादनियात जैसे सोना, चांदी, हीरे, मोती और जवाहरात वगैरह मिट्टी के अंदर ही होते हैं और अगर यह मादनियात न होते तो इंसान जानवरों जैसी ज़िंदगी बसर करता। ठीक है, खैर और चीज़ों को तो छोड़िए, मिट्टी के बाज़ टुकड़ों की तह में एक किस्म का चिकना और बदबूदार पानी होता है जिसको लोग Mitti ka tel कहते हैं। निस्बतन या दूसरे तमाम कुदरती ख़जानों से ज़्यादा मुफीद है। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि मिट्टी के तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं और इसी का आंसर यहाँ पर लिख दिया गया है। ज़्यादा टफ भी नहीं है, प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं आप लोगों को आंसर भी बता दे रही हूँ ताकि जहाँ पर आप लोगों को टफ लगे वहाँ पर आप लोग आसानी से समझ जाएँ। ठीक है, तो हर एक लाइन को पढ़कर मैं उसका मानी भी बता दे रही हूँ ताकि आप लोग सवाल का जवाब समझ कर याद रखें। ठीक है, Mitti ka tel इंसान का शरीक गम कैसे है, यानी कि Mitti ka tel इंसान के गम में कैसे शरीक होता है आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है, बहुत ही आसान, आसानी से, आसान लफ्ज़ का यूज़ करते हुए यहाँ पर जवाब लिखा गया है। देखिए, मिट्टी के, Mitti ka tel इंसान का शरीक गम इस तरह है कि वह आवाम के हर तबके की मदद और रहनुमाई करता है। जैसे वह गरीब तलबा को अपनी रोशनी में सबक याद कराता है, बूढ़ों को ठोकरों से बचाता है। इसी तेल की रोशनी चोर को चोरी करने में मदद करती है और चोर पकड़ने में पुलिस की भी मदद करती है। जुदाई की रात में जब आशिकों का कोई मोनस व गमख्वार नहीं रहता है तो Mitti ka tel अपने वजूद को जलाकर इंसान का शरीक गम हो जाता है और इसलिए इसके लिए बास तसल्ली होता है। तो यहाँ पर बता दिया गया है कि कैसे Mitti ka tel इंसान का शरीक गम हो, होता है, क्योंकि जब जुदाई की रात होती है, जब एक प्रेमी, जब एक आशिक अपने माशूक से बिछड़ जाता है, उस जिससे वो मोहब्बत करता है, उस उसकी मोहब्बत नहीं मिल पाती है, यानी कि जुदाई की रात जब होती है तो वो जब अपने कमरे में अकेले रो रहा होता है, गम में डूबा हुआ होता है, तो उसके साथ और कोई नहीं होता। यही Mitti ka tel जो होता है वो जलता है। इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में वो बेचारा अकेले अपने कमरे में चुपचाप बैठकर गम में डूबा हुआ रहता है और यही Mitti ka tel जो है ना जल जल कर अपना वजूद ख़त्म करता है और इंसान के गम में शरीक होता है। ठीक है, तो इसी वजह से कहा गया है Mitti ka tel जो है ना इंसान का शरीक गम है, यानी कि इंसान के गम में भी शरीक होता है। चौथा सवाल कि रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ। चैप्टर पढ़े हैं तो हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग आसानी से दे सकते हैं। रॉकफेलर अमेरिका का एक ताजिर था, यानी कि बिजनेसमैन था। वह मिट्टी के तेल की तजारत करता था। उसने इब्तिदा में बहुत मामूली सरमाया से तेल की तजारत शुरू की और रफ्ता रफ्ता तरक्की करते करते बहुत दौलत कमाया और एक वक्त ऐसा भी आया कि उसका शुमार दुनिया के चंद अहम और बड़े सरमायादारों में होने लगा। तो बस ये बात आप लोगों को लिख देना है। रॉकफेलर जो था वो अमेरिका का एक बिजनेसमैन था जो Mitti ka tel का बिजनेस स्टार्ट किया और धीरे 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 जो है ना वो काफ़ी तरक्की करता गया और दुनिया के बड़े बड़े जो लोग हैं, बड़े बड़े अमीर लोग, उसमें इसका नाम आने लगा। ठीक है, तो यहाँ पर चार क्वेश्चन कंप्लीट होता है जो कि शॉर्ट टाइप में था। अब यहाँ से लॉन्ग टाइप क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, यानी कि तवील सवालात। सबसे पहला सवाल है कि अल्लाह मियाँ ने Mitti ka tel में क्या क्या खूबियाँ रखी हैं, सियाक व सबाक के हवाले से बताइए। सिंपल है बताना, अल्लाह मियाँ ने, अल्लाह ताला ने Mitti ka tel में क्या क्या खूबियाँ रखी हैं, आगे पीछे की बातों को ध्यान में रखते हुए आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि अल्लाह ताला ने, एक मिनट रुक जाएं जी, तो यहाँ पर जवाब में लिखा गया है कि अल्लाह ताला ने जब कायनात को पैदा किया तो उसके निज़ाम को बखूबी चलाने के लिए चंद मजबूत बुनियादी फराहम, एक मिनट, बुनियादी, अल्लाह ताला ने जब कायनात को पैदा किया तो उसके निज़ाम को बखूबी चलाने के लिए चंद मजबूत बुनियादें फ़राहम की। उन बुनियादों के तहत बहुत सी चीज़ों को पैदा किया है और इस दुनिया में खुदा की कोई भी तख्लीक कोई भी तख्लीक बेमकसद नहीं है। यानी कि इस दुनिया में खुदा ने जो भी पैदा किया है, जिस चीज़ की भी तख्लीक की है, वो बिना मकसद के नहीं की है। यानी कि इस दुनिया में जो भी खुदा ने पैदा किया है वो बिना काम का, यानी कि वो बेकार नहीं है, उसका कोई ना कोई यूज़ है, तभी खुदा ने इस दुनिया में उस चीज़ को पैदा किया है। ठीक है, तमाम तख्लीकात के पीछे कोई ना कोई मकसद छुपा हुआ है, इसलिए खुदा के किसी भी तख्लीक को ज़लील या हकीर नहीं समझा जा सकता है। और इसी वजह से खुदा के द्वारा पैदा किया गया किसी भी चीज़ को जो है ना हकीर और ज़लील नहीं समझना चाहिए। बेजान तख्लीकात में चार अंसुर नहायत अहम हैं, मिट्टी, आग, हवा और पानी। इनमें बज़ाहिर सबसे बेहकीकत मिट्टी है जो तमाम मखलूक़ात के पाँव तले रौंदी जाती है, यहाँ तक कि ये हवाओं के बहाव के साथ उड़ जाती है, पानी के बहाव के साथ बह जाती है और आग की गर्मी से जलती भी है, मगर फिर भी उफ़ तक नहीं करती। इसी बेहकीकत मिट्टी के नीचे कुदरत के बड़े नायाब और कीमती ख़जाने दबे होते हैं, जिसको इस्तेमाल करके इंसान अपने मुहज़्ज़ब मखलूक होने का दावा करता है। यानी कि इसी मिट्टी के तह के नीचे जो है ना नायाब नायाब ख़जाने जो है ना कुदरत ने छुपा रखे हैं, जिसको यूज़ करके हम सभी इंसान एक सभ्य आदमी कहलाते हैं। यह ज़ेर ख़ाक ख़जाने नहीं होते तो आज इंसान भी जानवरों की तरह ज़िंदगी गुजार रहा होता। यानी कि इस मिट्टी के तह में ये कीमती कीमती नायाब ख़जाने नहीं होते तो फिर आदमी जो इंसान है वो जानवरों की तरह ज़िंदगी बसर करता। मिट्टी की तहों के नीचे बहुत से दफीनों के साथ एक किस्म का चिकना बदबूदार पानी होता है, जिसे लोग Mitti ka tel कहते हैं। अगर मुआजना किया जाए तो मोतिया का तेल और चंबेली का तेल अपनी खुशबू की वजह से इस बदबूदार तेल से लाख दर्जा बेहतर है, मगर ज़रूरत और इफ़ादियत के लिहाज से अगर हम देखें तो यह गंदा सड़ा हुआ पानी तमाम खुशबूदार तेलों से बढ़ चढ़ कर है। आजकल तमाम दुनिया में इसी के दम से उजाला है। Mitti ka tel की खूबी और इफ़ादियत इस कदर है कि चंबेली और मोतिया के तेल की खुशबू भी इसका मुकाबला नहीं कर सकती है। मज़मून निगार ख्वाजा हसन निज़ामी ने Mitti ka tel की अहमियत व अफाद व इफ़ादियत साबित करने के लिए कई ज़ैली और ज़िमनी वाक़यात भी बयान किए हैं। ज़ैली और ज़िमनी वाक़यात भी बयान किए हैं और यह बत, वह बताना चाहते हैं कि अमीर तो अमीर हैं, गरीबों के घर में आज Mitti ka tel की वजह से ही उजाला है। ठीक है, तो ये सारी बात लिख देनी है। तो ज़्यादा टफ लैंग्वेज का तो यूज़ नहीं किया गया है, बहुत ही आसान। दूसरा सवाल, बिजली की रोशनी आने के बाद भी Mitti ka tel की अहमियत किस तरह बाकी है? तो देखिए जवाब में लिखा गया है, बिजली की रोशनी आने के बाद भी Mitti ka tel की अहमियत किस तरह बाकी है, आप लोगों को बताना है। बिजली की रोशनी साइंस की अहम तरीन ईजादों में से एक है, बल्कि मुहज़्ज़ब दुनिया के तामीर और इंसानी मेयार हयात को बुलंद करने में बिजली की रोशनी ने अहम किरदार अदा किया है। यहाँ तक कि गैस और बिजली की रोशनी ने अब Mitti ka tel को भी मात करना शुरू कर दिया है। फिर भी Mitti ka tel का आलमगीर असर और इफ़ादियत अभी भी बाकी है। यानी कि बिजली की रोशनी आने के बाद भी जो है ना Mitti ka tel की अहमियत अभी बाकी है। भले ही Mitti ka tel को मात करना शुरू कर दिया है ये बिजली का रोशनी, लेकिन अभी भी कहीं कहीं Mitti ka tel का यूज़ किया जाता है। मुतवस्सित तबका के लोग और अदना तबका और गुरबा व मसाकिन तमाम लोग जो आलमी आबादी के अक्सर हिस्से में Mitti ka tel के अलावा और कुछ नहीं जला सकते हैं। देहात और गांव के गरीब बच्चे जो गांव के सरकारी स्कूलों में तालीम हासिल करते हैं, वह Mitti ka tel की रोशनी में ही अपने असबाक याद करते हैं। उसकी ख़ास वजह यह है कि तमाम गांव में बिजली अभी तक पहुंच नहीं सकी है और अगर किसी गांव में पहुंची भी है तो वहां हर वक्त बिजली रहती नहीं है। ऐसी हालत में देहाती लोगों की ज़रूरियात और तलबा की तालीम व मुताला का मसला Mitti ka tel से ही हल होता है। ये बात तो बिल्कुल सही है। अभी तो जो है ना मतलब अभी तो लगभग हर गांव में बिजली का जो है ना ये विस्तार हो चुका है, तो हर गांव में अब बिजली चली जा रही है। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले हमको भी याद है, हम लोग लालटेन लालटेन जलाते थे। लालटेन में वही Mitti ka tel डाल दो और लालटेन जला दो, बीच में लालटेन जलता था और चारों तरफ जो है ना गोल घेर कर हम लोग पढ़ाई किया करते थे। तो ये चीज़ें याद आती हैं। लेकिन अब देखिए कितना टेक्नोलॉजी बदल चुका है, ठीक है ना। ये सब आविष्कार है, नए नए आविष्कार। अब बिजली की रोशनी आ चुकी है, अब कहीं पर भी आप लोगों को लालटेन देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि चारों तरफ बिजली का रोशनी से ही उजाला रहता है, ठीक है। उनमें जो लोग दौलतमंद हैं वह गैस जलाकर अपनी ज़रूरियात पूरी कर लेते हैं।
इसमें भी परेशानी यह है कि एक तो हर देह हर देहात में गैस की सहूलियत दस्तयाब नहीं है और अगर किसी गांव में रोड की वजह से गैस मिलता भी है तो गैस की कीमत Mitti ka tel से ज़्यादा है। ये तो बात बिल्कुल सही है। इसलिए गरीब देहातों के लिए तो Mitti ka tel ही सहारा है। ऐसी सूरत हाल में बिजली की रोशनी आने के बाद भी Mitti ka tel की अहमियत अभी बाकी है। ख़ुसूसन हिंदुस्तान जैसे मुल्क में जहाँ मुल्क की साठ फ़ीसद आबादी गांव में रहती है और गरीब भी है, तो ऐसे गुरबा इक्कीसवीं सदी में भी Mitti ka tel के सहारे ही जीते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि दुनिया के चार अनासिर में मिट्टी का मर्तबा किस तरह बुलंद है, ये आप लोगों को बताना है। यानी कि आग, हवा, पानी और मिट्टी, ये चार जो अनासिर, चार तत्व हैं, इसमें मिट्टी का जो मर्तबा है वो किस तरह बुलंद है, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि दुनिया में निज़ाम हयात को बखूबी चलाने के लिए अल्लाह ताला ने चार अनासिर पैदा किए हैं। वह यह है मिट्टी, हवा, आग और पानी। यह चारों अनासिर हयात इंसान के लिए नहायत मुफीद भी है और ज़रूरी भी है। इन इन अनासिर के वजूद के बग़ैर ज़मीन पर हयात का वजूद मुमकिन ही नहीं है। यानी कि ये चार चीज़ अगर न रहे तो मतलब ज़मीन पर यानी कि पृथ्वी पर जीवन रहना मतलब ज़िंदा रहना पॉसिबल ही नहीं है। अपनी अपनी इफ़ादियत के लिहाज से यह चारों अनासिर इंसानी ज़िंदगी के लिए नहायत अहम है। यानी कि ज़िंदगी जीने के लिए चारों चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन अपने चंद मखसूस और इम्तियाज़ी औसाफ़ की वजह से मिट्टी का मर्तबा इन चारों अनासिर में सबसे बुलंद है। यहाँ पर बताया गया है कि इन चारों इन चारों तत्वों में जो है ना मिट्टी का मर्तबा बुलंद है, इसलिए कि हवा, आग और पानी बेशक हयात इंसान के लिए नहायत मुफीद है, लेकिन मिट्टी की इफ़ादियत इन तीनों के बनिस्बत बहुत ज़्यादा है। आगे देखिए क्या लिखा गया है, मिट्टी की अहमियत, अफादियत और मर्तबा का तज़किरा करते हुए मज़मून के मुसन्निफ़ ख्वाजा हसन निज़ामी फ़रमाते हैं कि चारों अनासिर हवा, आग, पानी और मिट्टी में मिट्टी ही सबसे ज़्यादा बेहकीकत और नाचीज़ है, जिसको ज़मीन के तमाम मखलूक़ात शब व रोज़ रौंदती रहती है। यहाँ तक कि यह मिट्टी पानी के मौज़ों के साथ भी बह जाती है और हवा के एक झोंके के साथ उड़ जाती है और आग की गर्मी से जल जाती हैं, मगर उफ़ नहीं तक नहीं करती। बज़ाहिर देखने में इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है, लेकिन खुद मिट्टी से ही अगर यह सवाल कर दिया जाए तो वह खुदा का शुक्र अदा करते हैं करते हुए यह कहती है कि अल्लाह ताला ने मेरी शान सबसे बड़ी और निराली बनाई है। खुदा ने हर चीज़ का ख़मीर मेरे ही वजूद से तैयार किया गया है, ख़ासकर इंसान जो अपने अशरफ़ुल मखलूक़ात होने पर फ़ख्र करता है, मुझ ही से पैदा होता है। यानी कि इंसान जो पैदा होता है वो मुझ ही से यानी कि मिट्टी से ही पैदा होता है और मरने के बाद भी मेरे पेट में आकर मेरी पनाह में सो जाता है और मरने के बाद भी मिट्टी के पेट में चला जाता है, यानी कि उसके पनाह में जाकर सो जाता है। हम लोग दफन हो जाते हैं मिट्टी की तह में। इससे साबित होता है कि चारों अनासिर में मिट्टी का मर्तबा सबसे बड़ा और अहम है। ठीक है, तो देखिए कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर जवाब लिखा गया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर चार कि Mitti ka tel की रोशनी में पीर व जवान, पारसा और बदउनवान लोग कौन कौन से काम अंजाम देते हैं। जवाब में लिखा गया है कि मज़मून Mitti ka tel में मज़मून निगार ने Mitti ka tel की अहमियत व इफ़ादियत साबित करने के लिए ज़मूनी तौर पर कई छोटे वाक़यात पेश किए हैं। वह यह बताना चाहते हैं कि भले ही आज बिजली आ गई है, लेकिन दुनिया के ज़्यादातर लोग इसी Mitti ka tel के सहारे अपनी रातों को उजाला करते हैं और तेल की रोशनी में रात के सारे कामों को निपटाते हैं। Mitti ka tel Mitti ka tel हकीकत के लिहाज से तो एक गंदा और सड़ा हुआ पानी है, लेकिन अहमियत और इफ़ादियत के लिहाज से यह तमाम तेलों से बढ़ चढ़कर है। आजकल सारी दुनिया में जहाँ बिजली की रोशनी नहीं है, वहाँ Mitti ka tel की वजह से ही उजाला है। अगर यह एक तरफ गैस और बिजली की रोशनी ने Mitti ka tel को मात देना शुरू कर दिया है, ताहम इसकी आलमगीर इफ़ादियत अभी भी बाकी है। दरमियानी और अदना तबका के लोग जो अभी आलमी पैमाने पर कसीर तादाद में पाए जाते हैं, वह Mitti ka tel के सिवा कुछ नहीं जला सकते हैं। इस तेल की रोशनी में तलबा अपना सबक याद करते हैं, इसी तेल की रोशनी में आशिक अपने हसीन महबूब का दीदार करते हैं और यही तेल बूढ़ों की रात की तारीकी में रहनुमाई करता है। इसी की रोशनी में दूर देहात के नमाजी अपने नमाज़ें अदा करते हैं और परहेज़गार लोग इसी तेल की रोशनी में रात भर इबादतों में मसरूफ़ रहते हैं और इसी तेल की रोशनी में मौलवियों का वाज़ और पंडितों की कत्था की मजलिसें मुनाक़िद हुआ करती हैं और यही वह तेल है जो चोर को चोरी करने में रहनुमाई करता है और पुलिस को चोर पकड़ने में लालटेन दिखाता है। गम की रातों में, हिज्र व जुदाई की रातों में जब इंसान का कोई मोनस व गमख्वार नहीं होता है तो वह Mitti ka tel है जो खुद को जलाकर अपने वजूद को फ़ना कर देता है और इंसान का शरीक गम होकर बाइस तस्कीन बनता है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। पाँच नंबर सवाल है कि मज़मून निगार Mitti ka tel के किन किन औसाफ़ का कायल है, तो यहाँ पर जवाब लिखा गया है। Mitti ka tel ख्वाजा हसन निज़ामी का एक मशहूर मज़मून है जिसमें मज़मून निगार ने Mitti ka tel को अपने बहस का मौजू बनाया है। चुनांचा ख्वाजा हसन निज़ामी कहते हैं कि लोग भले ही Mitti ka tel को हकीर और बेवक़ात समझते हैं, लेकिन इस हकारत के बावजूद इसी के दम से अपनी ज़िंदगी में रोशनी पाते हैं। Mitti ka tel के औसाफ़ और इफ़ादियत इस कदर है कि चंबेली और मोतिया के तेल की खुशबू भी इसका मुकाबला नहीं कर सकती। Mitti ka tel की सबसे बड़ी सिफ़त यह है कि यह अपनी इफ़ादियत बांटने में भले बुरे का कोई तमीज़ नहीं करती, बल्कि मुआशरे के हर तबके हर तबका नेक व बद, अमीर गरीब, बूढ़े जवान और मर्द औरत सबों के लिए मुफीद है, यानी कि सलाह आम है यारान नुक्तदा के लिए। ठीक है, Mitti ka tel अगर एक तरफ तलबा को रात में सबक याद करने में मदद करती है तो दूसरी तरफ आशिकों को अपने महबूब के दीदार करने में भी मदद करती है। अगर एक तरफ मर्दों को पेशा या तजारती कामों में रातों में मदद करती है तो दूसरी तरफ औरतों को भी चिराग की रोशनी में खाना पकाने में मुआवन साबित होती है। Mitti ka tel अगर एक तरफ नमाजियों और मुत्तकियों को नमाज की अदायगी और इबादत में मदद करती है तो दूसरी तरफ पंडितों को कत्था की मजलिस मुनाक़िद करने में मदद करती है। अगर एक तरफ चोर तेल की रोशनी में चोरी का काम अंजाम देता है तो दूसरी तरफ इसी तेल की रोशनी में पुलिस चोरों को पकड़ते भी हैं। गर्ज के Mitti ka tel के किन किन औसाफ को शुमार किया जाए? मुसन्निफ़ Mitti ka tel के बेशुमार औसाफ का कायल है जो इंसानी ज़िंदगी के लिए मुफीद और कारआमद साबित हो सकते हैं। ये हो गया आंसर। अब सिक्स नंबर सवाल है, यहाँ पर सियाक व सबाक के हवाले से तशरीह करना है। देखिए दर्ज ज़ैल इबारत की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से कीजिए, यानी कि ये यहाँ पर इक़्तिबास दे दिया गया है, छोटा सा अंश, यानी कि Mitti ka tel जो ये मजमून है चैप्टर, उसी का ये छोटा सा कहीं से टुकड़ा उठा कर दे दिया गया है और इससे इसका आप लोगों को तशरीह करना है इसके आगे पीछे की हुई बातों को लिख कर। जैसे कि क्या तुझ में इतनी ताकत नहीं कि खुदा के नाम नाफरमान इंसान को अपने आतिशी तमाचे से ख़बरदार कर दे? बेशक तुझ में सब ताकतें खुदा ने रखी हैं, मगर तू अच्छी ताकतों को काम में लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ या किसी की दिल आज़ारी ना हो। तो इसका आप लोग को तशरीह करना है कि आखिर इसके ज़रिए जो मुसन्निफ़ है वो क्या बताना चाहते हैं और इसके आगे पीछे की हुई बातों को भी लिख कर आप लोग को तशरीह करना है। तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है कि पेश नज़र इक़्तिबास ख्वाजा से निज़ामी के मज़मून Mitti ka tel से माख़ूज़ है। यह इक़्तिबास मज़मून के आखिरी हिस्से से लिया गया है। इस इक़्तिबास में ख्वाजा से निज़ामी ने वाज़ाना अंदाज़ इख्तियार किया है। यह उनके मज़ामीन और तहरीरों का ख़ास अंदाज़ है जिसमें वह बात में बात पैदा करके तबलीग व इस्लाह का कोई ना कोई पहलू तलाश कर लेते हैं। चुनांचा Mitti ka tel को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं कि तू इतना बेगर्ज और बेताल्लुक़ क्यों है? तेरी रोशनी में ख्वाह शराब नोशी हो या इबादत हो, तुझे सिर्फ रोशनी देने से काम है। क्या तू लोगों को गुनाह करने से रोक नहीं सकता? या अगर ऐसा नहीं कर सकते हो तो इतना तो कर ही सकते हो कि नाफरमान और गुनाहगार इंसानों को अपने आतिशी तमाचे से कम अज़ कम ख़बरदार तो कर दे। बेशक खुदा ने तुम्हें इतनी ताकत तो ज़रूर दी है, लेकिन किसी को नुकसान पहुंचाना तेरी फितरत में नहीं है। कौमी ताकतों का कौती ताकतों का मुज़ाहिरा नहीं कर सकता, बल्कि अपनी अच्छी ताकतों को बरूए कार लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे और किसी की दिल आज़ारी भी ना हो। अलबत्ता इंसान को भी अपनी अच्छी क़ुव्वतों को फ़रामोश कर देता है। अलबत्ता इंसान अपने अच्छी क़ुव्वतों को फ़रामोश कर देता है। यहाँ पर क्या लिखा गया है? अलबत्ता इंसान अपनी अच्छी क़ुव्वतों को फ़रामोश कर देता है और बुरी ताकतों को काम में लाकर ख़ुद को भी तकलीफ़ में मुब्तला होता है और दूसरों को भी तकलीफ़ पहुंचाता है। अगर इंसान भी तेरी तरह सुलह की पॉलिसी इख्तियार कर ले तो दुनिया में हर जगह अमन व ईमान कायम हो जाएगा। तो यहाँ पर बोला गया है कि Mitti ka tel के अंदर क्या खुदा ने वो ताकत नहीं दी है कि उसकी तेल की रोशनी में हो रहे गलत कामों को वो रोक सके? बेशक उसके पास ये सारी ताकतें खुदा ने दी है, लेकिन Mitti ka tel जो है ना अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है ताकि किसी को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे।
तो इसी तरीके से इंसान को भी होना चाहिए, इंसान को भी इसी सुलह की पॉलिसी को अपनाना चाहिए। इंसान क्या करता है, अपनी अच्छी ताकतों को भुला देता है और बुरी ताकतों को काम में लाता है, खुद को भी तकलीफ़ देता है और दूसरों को भी तकलीफ़ पहुंचाता है। जबकि इंसान को चाहिए कि अपनी बुरी ताकतों को भुला दे और अच्छी ताकतों को काम में लाए और दुनिया में अमन और शांति पैदा करे। ठीक है, तो ये सुलह की पॉलिसी हर इंसान को अपनाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ज़रा यहाँ पर कवायद से क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी ज़रा देख लेते हैं। सबसे सवाल, सबसे पहला सवाल पूछा गया है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज के अज़दाद बनाएं। अज़दाद का मतलब होता है अपोजिट वर्ड। यहाँ पर अल्फाज दिए गए हैं, अल्फाज का मतलब क्या है, ढेर सारे लफ्ज़, इसका आप लोगों को अपोजिट वर्ड बताना है, अज़दाद बताना है। तो सबसे पहले बेकार है, तो बेकार का उल्टा क्या होगा, बकार। बदबू का अपोजिट वर्ड यानी कि विपरीतार्थक शब्द यानी कि उल्टा शब्द क्या होगा, तो खुशबू। मालिक का तो उल्टा नौकर, ज़िल्लत का उल्टा इज्जत, खूबसूरत का उल्टा बदसूरत, रोशनी का उल्टा तारीकी यानी कि अंधेरा। ठीक है, दूसरा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाएं, यानी कि यहाँ पर कुछ ऐसे अल्फाज दिए गए हैं जो वाहिद भी हैं और जमा भी हैं। जो वाहिद लफ्ज़ हैं उसको जमा बना देना है और जो जमा लफ्ज़ है उसको वाहिद बना देना है। जैसे कि मखलूक़ात, मखलूक़ात ये जो लफ्ज़ है ना, ये एक जमा लफ्ज़ है यानी कि प्लूरल बहुवचन है। अब इसका एक वचन क्या होगा, मखलूक। मखलूक क्या हो गया, ये सिंगुलर हो गया। मुल्क ये एक एक वचन है यानी कि वाहिद है, इसका जमा हो जाएगा ममालिक। तकलीफ़ जो है ना ये वाहिद है यानी कि एक वचन है, इसका जमा हो जाएगा तकालीफ। सबक, ये जो सबक है ये भी एक वाहिद लफ्ज़ है लेकिन इसका जमा क्या हो जाएगा, प्लूरल असबाक हो जाएगा। ताल्लुकात ये एक जमा लफ्ज़ है यानी कि प्लूरल है, इसका सिंगुलर वाहिद हो जाएगा ताल्लुक। अमाल जो है ना ये जमा लफ्ज़ है और इसका वाहिद यानी कि सिंगुलर हो जाएगा अमल। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, तीसरा सवाल कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से जुमला बनाकर जिनसियत ज़ाहिर करें। यहाँ पर आप लोगों को जिनसियत ज़ाहिर करना है, कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है और कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस, यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान करनी है आप लोगों को, जिन्स ज़ाहिर करना है। तो सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है खुशबू। खुशबू आप लोग जानते हैं ये एक स्त्रीलिंग है यानी कि मुअन्नस लफ्ज़ है। इत्र की खुशबू अच्छी है, खुशबू आ रही है, आ रहा है नहीं आ रही है, यानी कि खुशबू क्या है, एक मुअन्नस है, स्त्रीलिंग है। उसी तरीके से है शराब। शराब क्या है, शराब जो है ना ये एक, ये भी मुअन्नस लफ्ज़ है यानी कि स्त्रीलिंग है। यह शराब पुरानी है, पुराना है नहीं पुरानी है। ठीक है, तो शराब क्या हो जाएगा, मुअन्नस। उसी तरीके से तेल जो है वो मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है, Mitti ka tel गिरा है। खाक, जो है ना ये मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है। हिंदुस्तान की खाक ज़रख़ेज़ है, ठीक है। मखलूक ये मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग है, हम सब खुदा की मखलूक हैं। और असर ये मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग है, जैसे कि मेरी बात का तुम पर कोई असर नहीं पड़ा या फिर नहीं हुआ। हुई थोड़ा ना हम लोग बोलते हैं मेरी बात का तुम पर कोई असर नहीं हुई, ऐसे थोड़ा ना बोलते हैं। हम लोग बोलते हैं मेरी बात का तुम पर कोई असर नहीं हुआ। तो असर जो ये लफ्ज़ है ये एक मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है।
तो फाइनली यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का सेकंड चैप्टर जो है ना उसका सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होता है। सेकंड चैप्टर से जितना भी क्वेश्चन था उसका आंसर आज के इस वीडियो में आप लोगों को करा दी, प्रत्येक लाइन को पढ़ पढ़ के मानी समझा समझा के। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा और कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर फिर भी कोई डाउट बचा है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा, और समझ में आया कि नहीं ये भी लिख कर बता देना है आप लोग को कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स तो इसीलिए बनाया गया है ना ताकि आप अपनी दाखिली जज्बात को ज़ाहिर कर सकें। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। और खैर वीडियो अच्छा लगा है, जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किए हैं तो फटाफट कर दें, और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारी वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो मैं आप लोग को बार बार कहती हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेक श्योर कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए हों ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। अब हम लोग इसके अगले चैप्टर का क्वेश्चन आंसर अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आप सभी लोगों से मैं विदा चाहती हूँ। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।